दसवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा में वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन को लेकर दिशा निर्देश जारी, एनसीईआरटी बुक से ही पूछे जाएंगे सभी प्रश्न। Central board of secondary education ने दसवीं बारहवीं परीक्षा के दौरान आउट ऑफ syllabus के क्वेश्चन की समस्या से निपटने के लिए वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन को लेकर दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। बोर्ड के मुताबिक बोर्ड परीक्षा में कई तरह से प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके तहत हर चैप्टर के बाद दिए गए क्वेश्चन के अलावा चैप्टर के अंदर से भी प्रश्न पूछे जाएंगे। यह क्वेश्चन चैप्टर के अंदर बने बॉक्स से रहेंगे, जिसके लिए बोर्ड ने सभी स्कूल को निर्देश दे दिए हैं। बोर्ड के निर्देश के बाद अब स्कूल को इस बारे में स्टूडेंट को जानकारी देनी होगी। कई सालों से मिल रही आउट ऑफ syllabus क्वेश्चन की अफवाहें, मतलब जब भी एग्ज़ाम होते हैं तो स्टूडेंट्स को ये शिकायत रहती है कि जो भी एग्ज़ाम कराया है वो आउट ऑफ syllabus है, तो इसीलिए इस दिशा निर्देश को जारी किया गया है। ओके, दरअसल बीते कई सालों से कई विषयों के पेपर में आउट ऑफ syllabus क्वेश्चन आने की अफवाहें आती रही हैं। हालांकि बाद में बोर्ड की तरफ से इस बारे में syllabus के अंदर से सवाल पूछे जाने के प्रूफ भी दिए जाते रहे हैं। ऐसे में स्टूडेंट्स के साथ ही पेरेंट्स भी गुमराह होते हैं। इन्हीं हालातों से बचने के लिए बोर्ड ने इस बार परीक्षा शुरू होने से पहले सभी स्कूलों को दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। एनसीईआरटी बुक से ही आएंगे क्वेश्चन, जो आप बुक्स पढ़ते हो एनसीईआरटी की, उसी से आपके क्वेश्चंस आएंगे, तो आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। बस आप ऑनलाइन पढ़ रहे हो और अपना जो सेल्फ स्टडी है उसे ज़्यादा करने की आवश्यकता है, क्योंकि आप सभी को पता ही है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से प्रॉपर तरीके से क्लासेस नहीं हो पाई, syllabus नहीं हो पाए, भरे थर्टी परसेंट तक कम कर दिया है, फिर भी syllabus उस तरह से कवरअप नहीं हो पाएगा। जो भी आपने करना है वो खुद ही करना है, ठीक है। तो अपना जो सेल्फ स्टडी का रेशियो, जैसे आप टू आवर्स पढ़ते थे तो आप फोर आवर्स पढ़िएगा, इससे आपका क्या होगा, आपका ही बेनिफिट होना है, ठीक है। तो बोर्ड के मुताबिक सभी क्वेश्चंस एनसीईआरटी पाठ्यक्रम से ही रहेंगे, दूसरी पब्लिकेशन से कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। इसके साथ ही हर प्रश्न के लिए इस बार विकल्प रहेगा, हर प्रश्न का आंसर देना अनिवार्य होगा और हर प्रश्न का विकल्प रहेगा, ठीक है। सभी विषयों में होंगे वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन। बोर्ड की माने तो दसवीं बारहवीं के सभी विषयों में वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन को रखा गया है। बारहवीं के साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स स्ट्रीम में सभी विषयों में वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन जो हैं आठ से बारह नवंबर के होंगे, बारह नंबर के होंगे, ठीक है, नवंबर बोल दिया हमने। जबकि दसवीं के सभी विषयों में वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन जो है आठ से दस अंक के पूछे जाएंगे। सीबीएसई परीक्षा नियंत्रक संयम भारद्वाज ने बताया कि बोर्ड परीक्षा में कोई क्वेश्चन आउट ऑफ syllabus नहीं होता है, काफ़ी सावधानी से क्वेश्चन पेपर तैयार किए जाते हैं। चैप्टर के अंदर या बाहर कहीं से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ऐसे में स्टूडेंट्स को अपनी पूरी तैयारी करनी चाहिए। सारे क्वेश्चन एन से ही रहेंगे, ठीक है। तो ये जो न्यूज़ है आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगी, रही होगी, क्योंकि काफ़ी बच्चों के दिमाग में ये रहेगा कि syllabus कंप्लीट नहीं हुआ है, पता नहीं क्वेश्चंस कहाँ से आएंगे, नॉलेज बेस आएंगे ये, या मतलब आउट ऑफ syllabus आएंगे। तो ये सारी बातें बोर्ड ने बिल्कुल क्लियर कर दी हैं कि आपका जो NCERT है, जो भी बुक्स आप पढ़ते हो NCERT की, उसी से आपका syllabus आएगा। चैप्टर रीडिंग आप बहुत अच्छे से कीजिएगा, चैप्टर से भी आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जो चैप्टर के बाद जो असेसमेंट दिया होता है या फिर जो एक्सरसाइजेस दी होती हैं उन्हें भी अच्छे से पढ़ते रहिएगा। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी फ्रूटफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ओके, तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए।